अस्सलाम वालेकुम students, I hope so you all are fine. Students, आज हम जो हमारा टॉपिक है वो है relative atomic mass. कि relative atomic mass क्या होता है तो उसको आज हम स्टडी करेंगे। जैसे कि स्टूडेंट्स आपको पता है कि अब कोई चीज़ आप लेने जाते हैं बाज़ार से तो आपको वो क्या करते हैं जी, मेजर करके दे देते हैं जी। अब तो हमारे पास इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट होती है जिसके ऊपर यहाँ पे रीडिंग आ रही होती है कि आपने कोई भी चीज़ यहाँ पे रखी है तो वो बता देता है कि कितने केजी का है। आपने कोई भी चीज़ बाज़ार से आप परचेज़ करने गए हैं तो इस तरीके से आप मैस उसका मेजर करते हैं और वो चीज़ आप ख़रीद के ले आते हैं। तो सेम इसी तरीके से आज हमने देखना है कि जो atomicmass unit है ये क्या होता है, मैं जो एटम्स वगैरह हैं या एलिमेंट्स वगैरह हैं उनके हमें मैस का कैसे पता चलता है, इसका मैस इतना है इतना कैसे है। क्योंकि अब हमें जो एटम जो होते हैं ना उनका साइज़ बहुत ज़्यादा छोटा होता है, तो उसके लिए एक इस तरह का तो कोई इंस्ट्रूमेंट होने है नहीं कि जिसको हम एटम को रखें और उसके मैस को हम मेजर कर लें। तो लिहाजा इसके लिए फिर हम यूज़ एक टेक्निक करते हैं, उसको हम relative atomic mass है, उसमें हम क्या यूज़ करेंगे, कार्बन ट्वेल्व को यूज़ करेंगे, कार्बन ट्वेल्व का आइसोटोप। अब कार्बन ट्वेल्व है क्या, कार्बन तो हो गया, लेकिन ये ट्वेल्व क्या चीज़ है और ये आइसोटोप क्या चीज़ है। आइसोटोप हम उसे कहते हैं the atom of an element that have same number of proton but different number of neutron. के जो न्यूट्रॉन्स होते हैं ये क्या होते हैं जी, डिफर डिफरेंट होते हैं, और जो प्रोटॉन होते हैं वो सेम होते हैं, तो उसको हम आइसोटोप कह देते हैं। तो अब कार्बन के मोस्टली तीन आइसोटोप्स हैं, कार्बन ट्वेल्व, थर्टीन एंड फोर्टीन। और जो कार्बन ट्वेल्व है ये बहुत ज़्यादा अबेंडेंट होता है, मतलब कि हमारे नेचर में सबसे ज़्यादा ये पाया जाता है, अप्रॉक्सीमेटली 98.9% इतना पाया जाता है ये कार्बन ट्वेल्व हमारे एटमॉस्फेयर के, हमारे इर्द गिर्द, हमारे एटमॉस्फेयर में आप ये कह लें, या आप ये हमारे जो अर्थ क्रस्ट के अंदर जो हमें कार्बन एक्सट्रैक्ट्स मिलते हैं तो उसके अंदर मोस्टली कार्बन ट्वेल्व पाया जाता है। तो अभी इसमें हम क्या करते हैं कि हम इसको कार्बन ट्वेल्व से क्यों किया, पहला रीज़न आपको मैंने बता दिया कि यह अबंडेंट है, बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से हम इसके साथ इसको कंपेयर करते हैं किसी भी मैस को। अब हम क्या करेंगे, कोई भी मैस होगा किसी का भी, किसी भी एलिमेंट का, तो उसको हम वन ओवर ट्वेल्थ ऑफ कार्बन के साथ कंपेयर करेंगे। जब हम इसके साथ कंपेयर करेंगे जो उसका मैस आएगा उसको हम कह देंगे ये उस एल, ए, ए, वो उस एलिमेंट का एटॉमिक, relative atomic mass होगा। क्योंकि जिस तरीके से फॉर एग्जांपल जैसे कि आपने देखा होगा कि आज भी कुछ ऐसे हैं कि जो तराजू से तोलते हैं कि यहाँ पे फॉर एग्जांपल जस्ट लाइक ये एक हमारे पास एक तराजू है, इसमें वो क्या करते हैं कि कोई भी वेट रख देते हैं, फॉर एग्जांपल वन के जी का कोई वेट रख दिया। अब जो भी वो चीज़ डालेंगे, कोई फ्रूट या वेज डालेंगे, तो वो उसके हिसाब से जब इक्विवेलेंट हो जाएगा तो वो कह देंगे जी ये लें जी, ये आपका एक किलो ये सामान बन गया।
तो इसी तरीके से जब हमने किसी भी एलिमेंट का मैस फाइंड करना होता है तो हमारे पास कोई इस तरह का इंस्ट्रूमेंट है नहीं कि हम मेजर कर सकें। तो जिस तरीके से हम यहाँ पे वन के जी को रख के मेजर करते हैं ना, जस्ट लाइक इसी तरीके से हम कार्बन ट्वेल्व को एज अ रेफरेंस लेते हैं और उसके साथ फिर हम कंपेयर करते हैं और कंपेयर करके हम किसी भी एलिमेंट का उसका atomicmass बता देते हैं। इसी वजह से हम इसको रिलेटिव, क्योंकि रिलेट कर रहे हैं हम कार्बन ट्वेल्व के साथ, इसलिए हम इसको कह देते हैं relative atomic mass. अभी मैंने आपको बताया कि relative atomic mass क्या है, कि जब हम उसको किसी भी एलिमेंट के मैस को जब हम कार्बन ट्वेल्व के साथ कंपेयर करते हैं तो उसको हम relative atomic mass mass कहते हैं। अब atomicmass unit क्या होगा? तो यूनिट फॉर atomicmass, जो यूनिट होगा relative atomic mass का, उसको हम कह देंगे atomicmass unit, और इसको रिप्रेजेंट हम करते हैं ए एम यू के साथ। ये इसको हम इस फॉर्म से रिप्रेजेंट करेंगे। ए का मतलब एटॉमिक, एम का मतलब मैस, यू का मतलब यूनिट। तो वन ए एम यू कितने ग्राम के इक्वल होगा? One point six six multiply ten to raised power minus twenty four gram के इक्वल होगा। तो ये हमारे पास कुछ कुछ वैल्यूज़ थी, ये आपके ग्राम के इक्वल हैं। और आज फिर हमने डिस्कस किया कि relative atomic mass क्या होता है और atomicmass unit क्या होता है। बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट है, एज अ शॉर्ट काफ़ी दफ़ा इसमें से शॉर्ट आ चुके हुए हैं। सो, आज का लेक्चर इधर ही ख़त्म करते हैं। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।